फाइनेंस से जुड़ी लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन पाने के लिए फिनोवेशंस अपडेट्स को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन पर क्लिक करें। नमस्कार, आज के एक्स्ट्रा डोज सेशन में आपका स्वागत है। आज का फर्स्ट अपडेट है, देश के फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व ने एक बार फिर अपना ही रिकॉर्ड तोड़ दिया है। फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व 23 अक्टूबर को खत्म हुए हफ्ते में 5.41 बिलियन डॉलर्स बढ़कर 560.53 बिलियन डॉलर्स के ऑल टाइम हाई लेवल पर पहुंच गया है। रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया द्वारा जारी डेटा के अनुसार इससे पहले 16 अक्टूबर को खत्म हुए हफ्ते में देश का foreign exchange reserve 3.61 billion dollars की ग्रोथ के साथ 555.12 बिलियन डॉलर्स था। इस हफ्ते में फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व बढ़ने की सबसे बड़ी वजह फॉरेन करेंसी एसेट्स में ग्रोथ होना है। आपको बता दें कि फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व्स में अमेरिकन करेंसी के अलावा यूरो, पाउंड और येन जैसी इंटरनेशनल करेंसीज भी शामिल होती हैं, लेकिन इनकी वैल्यू भी डॉलर में दिखाई जाती है। इसके अलावा रिजर्व बैंक का गोल्ड रिजर्व इस हफ्ते में 17.5 करोड़ डॉलर बढ़कर 36.86 बिलियन डॉलर्स हो गया है। नेक्स्ट अपडेट है, एक तरफ जहां शेयर मार्केट रोज नई ऊंचाइयां छू रहा है तो वहीं गवर्नमेंट कंपनीज के शेयर्स लगातार नीचे जा रहे हैं। पिछले छह सालों में सेंसेक्स 15,000 पॉइंट्स चढ़ा, लेकिन ज्यादातर महारत्न और नवरत्न कंपनीज के शेयर्स 2014 के कंपैरिजन में आज हाफ से लेकर क्वार्टर प्राइस पर बिक रहे हैं। देश की सबसे बड़ी महारत्न का दर्जा प्राप्त ओएनजीसी का शेयर अगस्त 2014 में 290 रुपीस का था, जो आज 65 रुपीस में बिक रहा है। इसी तरह स्टील अथॉरिटी ऑफ इंडिया यानी सेल का शेयर जून 2014 में 97 रुपीस का था, जो आज 34 रुपीस में बिक रहा है। भले ही पिछले छह सालों में कोल माइंस के ऑक्शन से गवर्नमेंट को बहुत पैसा मिला, लेकिन कोल इंडिया लिमिटेड का शेयर इस दौरान 389 रुपीस से घटकर 110 रुपीस पर आ गया है। ऑयल इंडिया लिमिटेड का शेयर 319 रुपीस से घटकर 85 रुपीस पर आ गया है, तो इंजीनियर्स इंडिया लिमिटेड का शेयर 139 से घटकर 64 रुपीस पर। देश की सबसे बड़ी कंस्ट्रक्शन कंपनी एनबीसीसी का शेयर 76 रुपीस से घटकर आज 22 रुपीस पर है। यहां तक कि इंडियन ऑयल कॉर्पोरेशन का प्रॉफिट लास्ट ईयर के सेकेंड क्वार्टर के कंपैरिजन में भले ही इस साल 10 गुना बढ़ गया हो, लेकिन उसके शेयर का प्राइस भी लगातार गिर रहा है। 2014 में इसका शेयर 100 रुपीस का था, जो आज घटकर 78 रुपीस का रह गया है। एमटीएनएल का शेयर जुलाई 2014 में 35 रुपीस का था, जो आज घटकर 9.45 रुपीस का रह गया है। चाहे एनटीपीसी हो, state bank, Hindustan aeronautics limited या पंजाब नेशनल बैंक, सभी के शेयर्स पिछले छह सालों में बहुत तेजी से गिरे हैं। गवर्नमेंट कंपनीज के शेयर का प्राइस गिरने के पीछे इन्वेस्टर्स का भरोसा डगमगाना है।
क्या आपके पोर्टफोलियो में भी गवर्नमेंट कंपनीज का कोई शेयर है? अगर हाँ तो कमेंट्स करके जरूर बताएं कि आपने ये शेयर किस प्राइस में लिया था और आज इसका क्या प्राइस है। नेक्स्ट अपडेट है, Mukesh Ambani के लीडरशिप वाली Reliance Industries Limited ने करंट finacial year के सेकेंड क्वार्टर के रिजल्ट्स अनाउंस कर दिए हैं। 30 सितंबर 2020 को खत्म हुए सेकेंड क्वार्टर में मार्केट कैप के लिहाज से देश की सबसे बड़ी कंपनी Reliance Industries Limited ने 9,567 करोड़ रुपीस का कंसोलिडेटेड नेट प्रॉफिट बुक किया है, जो लास्ट ईयर सेम पीरियड के कंपैरिजन में 15.05% कम है। तब ये डेटा 11,262 करोड़ रुपीस का था। कंपनी की इनकम 2020-21 के सेकेंड क्वार्टर में घटकर 1.2 लाख करोड़ रुपीस रही, जो एक साल पहले 2019-20 के सेम क्वार्टर में 1.56 लाख करोड़ रुपीस थी। वहीं रिलायंस की सब्सिडियरी कंपनी रिलायंस जियो ने 2,844 करोड़ रुपीस का नेट प्रॉफिट बुक किया, जो क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पर 13% ज्यादा है। ईयर ऑन ईयर बेसिस पर यह डेटा 185% ज्यादा है। लास्ट ईयर सेम क्वार्टर में कंपनी का नेट प्रॉफिट 990 करोड़ रुपीस था। इस क्वार्टर में कंपनी की ऑपरेटिंग इनकम 33% बढ़कर 17,481 करोड़ रुपीस रही। 2019-20 के सेम क्वार्टर में कंपनी की इनकम 13,130 करोड़ रुपीस थी। जियो प्लेटफॉर्म्स का revenue quarter on quarter basis पर 7.1% बढ़कर 21,708 करोड़ रुपीस हो गया और इबिटा 8.7% बढ़कर 7,971 करोड़ रुपीस रहा। नेक्स्ट अपडेट है, अब तक के सबसे बड़े IPO को लेकर इन्वेस्टर्स में गजब का एक्साइटमेंट है। चीन के लीडिंग बिजनेसमैन जैक मा के Ant Group को हांगकांग और शंघाई में डबल लिस्टिंग के लिए इंडिविजुअल इन्वेस्टर्स से 3 ट्रिलियन डॉलर्स के ऑर्डर मिले हैं, जो लास्ट ईयर ब्रिटेन की जीडीपी के बराबर है। हांगकांग में बिडिंग इतनी जबरदस्त थी कि एक ब्रोकरेज के प्लेटफॉर्म को कुछ देर के लिए बंद करना पड़ा। शंघाई में रिटेल कैटेगरी में डिमांड सप्लाई से 870 टाइम्स ज्यादा रही। एंट के 5 नवंबर को लिस्ट होने की पॉसिबिलिटी है और माना जा रहा है कि उस दिन इन्वेस्टर्स की जमकर कमाई होगी। यही वजह है कि हर कोई शेयर पाने के लिए बेताब है। हालांकि इसमें भारी जोखिम भी है, क्योंकि अमेरिका में प्रेसिडेंशियल इलेक्शन, चीन में नियमों में सख्ती और दुनिया भर में कोरोना के बढ़ते मामलों से इन्वेस्टर्स को नुकसान हो सकता है। नेक्स्ट अपडेट है, कोविड 19 महामारी ने पूरी दुनिया में बिजनेस को बुरी तरह प्रभावित किया है। इस महामारी से सबसे ज्यादा अफेक्टेड देश अमेरिका में लाखों लोगों को नौकरी से हाथ धोना पड़ा है। आने वाले दिनों में भी तस्वीर बहुत अच्छी नहीं है। Walt Disney World ने 11,000 से ज्यादा एम्प्लॉयज की छंटनी का अनाउंसमेंट किया है। इससे पहले भी कंपनी ने 6,400 एम्प्लॉयज को निकालने का अनाउंसमेंट किया था।
इस तरह फ्लोरिडा स्थित इस रिजॉर्ट में टोटल 18,000 लोगों को अपनी नौकरी गंवानी पड़ेगी। डिज्नी वर्ल्ड ने फ्लोरिडा प्रोविंस और लोकल लीडर्स को भेजे एक लेटर में इस साल के एंड तक 11,350 यूनियन वर्कर्स को निकालने की बात कही है। यहाँ पर हमारा फिन पॉइंट एक्स्ट्रा डोज समाप्त होता है। ये वीडियो आपको कैसी लगी हमें कमेंट्स करके जरूर बताएं और वीडियो पसंद आई तो लाइक जरूर करें। हमसे जुड़े रहने के लिए थैंक यू.